अब एक तरफ तो भारत जो है वो 5G टेक्नोलॉजी और 5G उन्होंने इनॉग्रेट कर लिया है। पाकिस्तान आज भी ऑडियो लीक्स पे गुज़ारा कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की नई ऑडियो लीक्स आ गई।
चीमा साहब 5G तो मैं समझता हूँ एक मामूली केस है। जिस तरीके से भारत आगे फ्यूचर में जो उनके मंसूबे नजर आ रहे हैं, आपको हर हफ्ते हर दूसरे दिन इस तरह की खबर मिलेगी।
वजह है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट इंटरनेट सर्विस बेहतर करने में फोकस क्यों नहीं कर रही? इंडिया ने अगर अपनी सर्विसेज को बेहतर किया है, 5G पे आ चुके हैं, 6G पे वो वर्क कर रहे हैं, मतलब आने वाले दिनों में 6G को लॉन्च करेंगे।
इंडिया तो वैसे ही टेक्नोलॉजी में देखें ना वो तो बहुत आगे है इंडिया इकोनॉमी उन्होंने इलेक्ट्रिक कार भी है।
ठीक है वो
वो टेक्नोलॉजी में वो तो बहुत आगे है और पाकिस्तान में पाकिस्तान में ये लोगों को बस सियासत में सिला हुआ है उन्हें उधर लगाया हुआ है बस ये।
तो मसला ये है कि हमने कभी डेवलपमेंट का सोचा ही नहीं है कि हमें बस हम सर्वाइव करना चाहते हैं, डेवलप होना तो हमारा एम ही नहीं है।
मैनेजमेंट चेंज हो रही है इंडिया में, जो है पॉलिटिक्स चेंज हो रही है और वो नई चीज़ें अडॉप्ट कर रहे हैं, नई चीज़ें लेके आ रहे हैं। इंडिया हमसे आगे।
आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, आपको पता होगा कि कल प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भारत में 5G लॉन्च किया। हालांकि आपको बता दूं कि भारत 5G के मामले में थोड़ा सा पीछे रह गया। वैसे भी ऑलमोस्ट 70 कंट्रीज़ प्लस में 5G लॉन्च हो चुका है और सबसे पहले आपको याद होगा कि साउथ कोरिया में ये हुआ था और साउथ कोरिया इस मामले में सबसे आगे था। अब भारत में 5G आया है, डेफिनेटली मुकेश अंबानी का कहना है कि वो इस साल के अंत तक भारत के कोने कोने में 5G पहुँचा देंगे। देखते हैं, हो सकता है शायद प्लानिंग हो, सब सेटअप बना हो, बस पहुंचाने की देरी है। हालांकि आपके 4G फ़ोन है तो आपके लिए प्रॉब्लम है, बट 4G की स्पीड भी वैसी नहीं है। वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा, मेरे को इसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। पहले देखते हैं पाकिस्तानियों का रिएक्शन, पाकिस्तान के कमर चीमा, साजिद तरार का रिएक्शन। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चैनल
पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी सुनने को आ रहा है वो बढ़ रही है और आर्मी चीफ जनरल बाजवा जो है वो वॉशिंगटन आने से पहले न्यूयॉर्क आ चुके हुए हैं और वो न्यूयॉर्क में है इस वक्त और अभी अभी उन्होंने वॉशिंगटन आना है। आप क्या देखते हैं ये पाकिस्तान का क्या सियासी मंजरनामा बन रहा है? हम आपस में लड़ते रहेंगे और तो कभी किसी मुल्क में, इंडिया की तो कभी हमने नहीं देखा, उनके पास तो 5G भी आ गया, कभी ऑडियो लीक्स आई हो, ये हम ही डार्क वेब पे चल रहे हैं सारा टाइम। ये किस तरफ मुल्क की डायरेक्शन बन रही है ताज साहब?
चीमा साहब 5G तो मैं समझता हूँ एक मामूली केस है। जिस तरीके से भारत आगे फ्यूचर में जो उनके मंसूबे नजर आ रहे हैं, आपको हर हफ्ते हर दूसरे दिन इस तरह की खबर मिलेगी। क्योंकि मैंने आपको शायद दो चीजें बताने की कोशिश की थी कि दुनिया की हर नेशनलिस्ट नेशनलिस्ट मूवमेंट जो चली थी कुछ अरसा पहले पूरी दुनिया में, वो गिर चुकी है सिवाय मोदी साहब के। मोदी साहब की जो जो उन्होंने इस वक्त भारत को स्टेरॉइड्स पे रखा हुआ है, चाहे दुनिया को पसंद आए या ना आए, लेकिन उन्होंने जो भारत को दिया है, भारत में जो नेशनलिज्म, मैं हमेशा कहता हूं कौमों की तरक्की के लिए नेशनलिज्म बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि पूरी कौम इकट्ठी होकर अपने आप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाए। इस वक्त देखा जाए तो जिस तरीके से अमेरिका में खासकर उन्होंने एक नेटवर्किंग की है, जिस तरीके से उन्होंने भारत के अंदर टेक्नोलॉजी को, या चलें मैं जिस तरह भी आप कह लें, जो उन्होंने एक मूवमेंट शुरू कर रखी है, जो कंपेन शुरू कर रखी है।
taking India to the next level the world need to see it नफरत में अपनी आंखें ना बंद करें रियलिस्टिक बने देखें कि what is happening in Bharat और उससे कुछ लर्न करने की कोशिश करें। ठीक है आपको भारत से इतनी ज्यादा नफरत है कि वहां से आप नहीं सीखना चाहते आप बांग्लादेश से कुछ सीख लें। आपका हिस्सा थे वो अब आपको वो बाईपास कर चुके हैं। देखें वहां से कि वो उन्होंने किस तरीके से अपनी 51 परसेंट वुमेन जो है उनको काम में लगा के स्वेट शर्टें बना बना के स्वेट मार्केट्स बना बना के आपका कॉटन का सारा बिजनेस वो ले गए हैं और how they are operating what is their political situation उनसे कुछ सीख लें। लेकिन मेरे ख्याल में आ, हमारी जो है जंग वो अगले आर्मी चीफ तक अगले आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट पे पाकिस्तान आके डेड लॉक पे खड़ा हो चुका है। दुनिया देख रही है कि एक appointment is how important is that important that appointment it is not only Pakistan के साथ ज्यादती है पाकिस्तानी अवाम के साथ ज्यादती है लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में you look from sitting in Washington DC look like you are living in in a stone age कि एक appointment has has put you into the position कि आप आप ना आगे जा सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं। पच्चीस करोड़ अवाम जो है वो डेली बेस पे अब न्यूट्रल न्यूट्रल गालियां निकलवा रहे हैं हमारे इमरान खान साहब।
आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट इंटरनेट सर्विस बेहतर करने में फोकस क्यों नहीं कर रही? इंडिया ने अगर अपनी सर्विसेज को बेहतर किया है, 5G पे आ चुके हैं, 6G पे वो वर्क कर रहे हैं, मतलब आने वाले दिनों में 6G को लॉन्च करेंगे। क्या वजह है कि पाकिस्तान में डेवलपमेंट नहीं हो रही इंटरनेट सर्विस को लेकर? क्योंकि अब ऑनलाइन हर चीज़ हो चुकी है, दुनिया ऑनलाइन हो चुकी है। एजुकेशन को देख लें आप, किसी भी फील्ड, कोई बिजनेस को देख लें, ट्रेडिंग को देख लें, हर चीज़ ऑनलाइन हो रही है।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो हम ऑनलाइन सर्विसेज क्यों नहीं बेहतर प्रोवाइड कर पा रहे? हमारा जो सिस्टम है, हमारी जो गवर्नमेंट है, वो थ्री जी पे क्यों अभी तक अड़ी है? या जो फोर जी है अगर वो भी प्राइवेट लेवल पे है, आपको गवर्नमेंट लेवल पे मतलब लोकल नहीं मिलेगी, आपको पैकेज करना पड़ेगा।
हम्म हम्म। जो है ना बात, अगर आप चले जाएँ ना गाँव में, वहाँ पर आपको ऑनलाइन वगैरह अगर कोई भी काम करना है नेट पर, बहुत कम स्पीड मिलेगी, यही टू जी थ्री जी वाला चक्कर चलता रहता है। जब लाइट चली जाए तो सिग्नल भी गए, ये गाँव में चलता है। अगर इधर आ जाए गाँव में, शहर में आ जाए ना, तो इधर भी फिर कुछ वाईफाई वगैरह पर काम चला लेते हैं।
चला लेते हैं। इंडिया में आज 5G लॉन्च हुई है, ठीक है,
लेकिन हाँ, इंडिया में बिल इंडिया तो वैसे ही टेक्नोलॉजी में देखें ना, वो तो बहुत आगे है इंडिया। इकोनॉमी, उन्होंने इलेक्ट्रिक कार भी है, वो टेक्नोलॉजी में वो तो बहुत आगे है।
ठीक है, वो
और पाकिस्तान में पाकिस्तान में ये लोगों को बस सियासत में सिला हुआ है, उन्हें उधर लगाया हुआ है, बस ये वीडियो लीक्स कर रहे हैं, ऑडियो लीक्स कर रहे हैं, आवाम को कोई बजाय इसके कि आप हम्म हम्म।
ठीक है, तो इसका हल क्या है? इसका हल क्या है? देखिए हमने बेहतरी की तरफ भी जाना है बजाय, ठीक है, इश्यूज़ पे बात भी करनी चाहिए, लेकिन उनका हल भी कोई सोचना।
इसका इसका बेहतर सोल्यूशन यही है कि आप अपना मीडिया ना उसको थोड़ा सा इस लोगों को इस बारे में मोटिवेट करें, अवेयरनेस दें कि ये हमारे जो मेजर प्रॉब्लम्स हैं टेक्नोलॉजीज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में या टेक्नोलॉजीज़ में आगे बढ़ें।
हमने वर्क किया, पाकिस्तान ने वर्क किया या नहीं?
नहीं नहीं, पाकिस्तान ने नहीं वर्क किया। पाकिस्तान में तो लाहौर में आप आपको देख रहे हैं बाज़ औक़ात ऐसे एरियाज़ हैं, मैं मतलब विज़िट करता रहता हूँ जिधर इंटरनेट सर्विस ही नहीं आती लाहौर के अंदर।
लाहौर के अंदर।
तो गाँव की आप इमेजिन कर सकते हैं कि गाँव में बिल्कुल, गाँव में तो जैज़ के भारत के सिग्नल नहीं आते, यू फ़ोन के सिग्नल नहीं आते।
और अगर आप बलूचिस्तान की बात कर लें, कश्मीर की बात कर लें, वहाँ पे या सिंध के पी के वाली साइड की बात कर लें, वहाँ पे तो फिर
के पी के में अगर आप ये टूरिज़्म वाले जाते हैं तो देखें, अगर आप कभी तो टेलीनॉर
वो कहते हैं कि तीन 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 दिन हमारा राब्ता ही नहीं होता।
एक आधा टेलीनॉर का कोई किधर कोई सिग्नल आता है और पाँच पाँच दिन राब्ता ही नहीं होता। इस वजह से जो है ना वो तो मतलब है सर्विस है ही नहीं पाकिस्तान में तो।
है नहीं है। India ने आज 5G लॉन्च की है, अब उनकी नज़र 6G पे है। 5G लॉन्च आज ऑफिशियली कर चुके हैं अपने तेरह बारह तेरह सिटीज़ में। तो क्या कहते हैं उनको इस चीज़ का क्या फ़ायदा होगा, और दूसरे नंबर पे उन्होंने क्यों इसको इसकी ज़रूरत को महसूस किया, हम क्यों नहीं इस चीज़ को महसूस कर सकते?
असल में जो मेरा ख्याल है ना, मतलब उधर मैनेजमेंट चेंज हो रही है। India में जो है पॉलिटिक्स चेंज हो रही है और वो नई चीज़ें अडॉप्ट कर रहे हैं, नई चीज़ें लेके आ रहे हैं। India हमसे आगे है, आपको भी पता है। यूरोप की या अमेरिका की बात करें तो वो तो बहुत आगे, सौ साल हमसे आगे है।
डेफिनेटली।
उधर सिक्स जी लॉन्च हो रही है, सेवन जी आ रही है, सिक्स जी आ रही है, हम अभी टू जी थ्री जी पे फिर रहे हैं।
क्या ज़रूरत क्या उन्होंने समझी जो उन्होंने 5G लॉन्च की है, और वो भी पब्लिक लेवल पे लॉन्च किया है, ये नहीं कि सर्विस सिर्फ दे रहे हैं, प्रॉपर उन्होंने एक अपने तेरह शहरों में 5G लॉन्च कर दी है।
ये है कि उधर साफ ज़ाहिर एजुकेशन उधर ज़्यादा है, हमारे एजुकेशन का मसला है। उसके अलावा उनके जो है ना लॉ जो हैं वो उन पे हर बंदा इम्प्लीमेंट करता है, हमारे लॉज पे कोई इम्प्लीमेंट नहीं करता। हमारे सारे मिले हुए हैं, वो तरक्की के राह पे गामज़न है। अब हम तरक्की करना चाहते हैं लेकिन तरक्की फिर भी नहीं कर सकते क्योंकि हमारी हमें सपोर्ट नहीं है और कोई हुकूमत की सपोर्ट हो और उसके अलावा जो है ना हुकूमत,
हम लोग जी जी किसकी सपोर्ट चाहिए? हुकूमत हमें हुकूमत कहती है पब्लिक की सपोर्ट हो, पब्लिक कहती है हुकूमत की सपोर्ट हो, अजीब ही नहीं खिचड़ी।
ये खिचड़ी चलती रहेगी, मतलब जो है ना ये तो खिचड़ी ऐसे ही चलती रहेगी ना, कोई नहीं है।
अब इसको आ, इसको बेहतरी की तरफ लेके जाना है, पाकिस्तान को भी हमने आगे लेकर जाना है, इंटरनेट सर्विसेज को बेहतर करना है। हल बताएं, लास्ट में काफ़ी आपका टाइम लिया कि यार कैसे हम भी बजाय ये कहने के जी आज India ने 5G लॉन्च कर दिया, आज अमेरिका में ये हो गया, आज चाइना ने ये कर दिया, अपना भी तो हम कुछ बताएं कि आज हमने ये कर दिया।
हम ये जो छोटे लेवल के लोग हैं ये वो तो।
वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से भारत में 5G लॉन्च हुआ, उसके बारे में पाकिस्तान का रिएक्शन है। पाकिस्तान में भी 4G है, ऐसा नहीं है भारत में 4G था। हालांकि ये आपको बता दूं, दुनिया में सबसे सस्ता जो 4G इंटरनेट है या जो एक जी बी डेटा की कॉस्ट है वो भारत की है। आपको पता है कि ये है हमारे पास। जियो जब से आया, जियो लगभग 2016 लास्ट 17 स्टार्टिंग में भारत में छोटे-छोटे शहरों में पहुंच गया था और उसके बाद से सारा गेम ही चेंज हो गया। आपको पता है कि आपको याद होगा 2016 या 15 का दौर, उस टाइम पे एक जी बी डेटा एक सौ रुपये में एयरटेल में डलता था और बहुत सारे मतलब बहुत महंगा था और वो एक जी बी डेटा आप एक महीने में क्या वो दो दिन में ख़त्म हो जाता था। आपको पता है कैसे ख़त्म होता था। ऑब्वियसली एक जी बी डेटा तो अब आपका हवा में ख़त्म होता है। हालांकि उस टाइम पे इंस्टाग्राम या टिकटॉक नहीं था, उसके बाद भी ख़त्म हो ही जाता था। बट अब सीन ऐसा है कि आपके पास अगर दो जी बी डेटा भी है तो आपका ख़त्म हो जाएगा। आप रील्स देखते रहेंगे, ऊपर नीचे करते रहेंगे, एच डी में वीडियो देखेंगे और बहुत सारी चीज़ें हैं। इंटरनेट की आप गिरफ्त में आ गए, आपको पता है कि टाइम कैसे पास हो जाता है पता नहीं, सुबह से शाम कितनी जल्दी हो जाती है, मोबाइल में ही बहुत सारे हम घंटे बिता देते हैं। बट फिर भी भारत में नेट की स्पीड इतनी तेज़ नहीं है, आपको पता है, सब कुछ पता है, नेट की स्पीड नहीं है। फोर जी बोलकर थ्री जी वाली स्पीड मिलती है, फाइव जी बोलकर अगर फाइव जी का जो मतलब इस बोला जाता है कि इससे सौ गुना ज़्यादा स्पीड रहेगी फोर जी से, मैं कह रहा हूँ सौ गुना ना ज़्यादा रहे यार, बस बीस तीस गुना ही ज़्यादा रहे, मतलब सौ की जगह सत्तर परसेंट काट के तीस परसेंट बस रहे ना तो भी बहुत रहेगा, बहुत स्पीड होगी, उतनी बस मिल जाए। देखते हैं अब होता क्या है। आप देख सकते हो कि फाइव जी को लेकर अगर आप पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि इससे क्या-क्या हो सकता है। इससे बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, इवन कार, ड्रोन से डिलीवरी, बहुत सारी चीज़ें, मतलब जो कि अभी शायद इंडिया में थोड़ा सा टाइम लगेगा। मैं चाहता हूँ फाइव जी आने के बाद से स्पीड बस बढ़ जाए। हालांकि एक प्रॉब्लम होगी, एक प्रॉब्लम होगी जिनके पास फोर जी सेट है तो उनको फाइव जी सेट लेने पड़ेंगे। जैसा आपको याद होगा थ्री जी सेट में फोर जी सिम काम नहीं कर रही थी उस टाइम पे, बिल्कुल थ्री जी सेट ख़त्म, कोई वैल्यू नहीं उनकी। वैल्यू थी अगर आपके पास फोर जी सेट है तो आप उससे हॉट स्पॉट से शेयर करो तो वो फाइव जी नेट वाला आप मज़ा ले सकते हो। तो ऐसे ही कर सकते हो आप। फोर जी सेट है, एक फाइव जी घर में सेट हो, फाइव जी सिम डालो, हॉट स्पॉट से शेयर करके फाइव जी स्पीड वाला मज़ा ले लो। तो आपको क्या कहना है दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है। हालांकि भारत ये भी बोल रहा है कि three G, four G, five G के बाद अब सिक्स जी पे भी हम काम करना शुरू करेंगे। अब देखते हैं क्या।